Good evening friends, welcome back. आज के मार्केट एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। चलिए देखते हैं कल nifty bank nifty में हमें पॉजिटिव या नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिल सकता है। चार्ट पे हमें कौन से स्टॉक अच्छे लग रहे हैं कल इंट्राडे के लिए, तो इन सारी चीज़ों को डिस्कस करते हैं। तो हम बात कर ले, सबसे पहले हम बात कर ले कल हमने nifty के लिए क्या डिस्कस किया था। तो कल हमने nifty के लिए डिस्कस किया था कि अगर nifty हमें रेजिस्टेंस एरिया के आसपास दिखता है और कहीं पर भी हमें कुछ इस टाइप का price action दिखता है तो हम इमीडिएट शॉर्ट करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे एक बार price action बनने की कोशिश हुई बट ये सस्टेन नहीं हुआ, ये price action बना नहीं क्योंकि इस लो के नीचे नहीं आया और then after nifty वापस से ऊपर निकल गया। तो कहीं जाके सेकंड हाफ में एक ट्रेड मिला जहाँ पे आपको ये price action दिखा होगा, जिसने भी यहाँ पे शॉर्ट किया होगा काफ़ी डिसेंट सा profit one is to three, one is to five के आसपास का प्रॉफिट यहाँ पे मिला। Then after market में फिर वॉलेटिलिटी हुई और मार्केट फिर अच्छा price action बना के ऊपर को निकल गया। bank nifty में भी कुछ ऐसा ही सेटअप बना, तो वहाँ पे भी कुछ इसी टाइप का सेम ट्रेड देखने को मिला होगा। तो कल के लिए हमारा प्लान ऑफ एक्शन क्या होगा? अगर हम कल की बात करें तो कल मैं थोड़ा कॉन्ट्रा व्यू लेना, आ, कल मैं थोड़ा बुलिश साइड में रहना पसंद करूँगा। और सबसे बेस्ट हमारे लिए ये होता है कि अगर हमें मान लीजिए कि nifty यहाँ पे कहीं फ्लैट मिल जाए या थोड़ा बहुत गैप अप मिल जाए। अगर मान लीजिए nifty कल थोड़ा बहुत गैप अप खुलता है कहीं पे भी अठारह हज़ार एक सौ, अठारह हज़ार एक सौ दस, बीस, यहाँ से लेके यहाँ तक के रेंज में nifty कहीं पे भी खुलता है और इस स्विंग के ऊपर निकलता है, यहाँ से यहाँ तक में कहीं पे भी खुले और इस स्विंग के ऊपर जैसे निकलता है तो हम इमीडिएट यहाँ पे लॉन्ग कर सकते हैं। या तो आपको एक पाँच मिनट का कैंडल यहाँ पे ग्रीन कैंडल दिखे, ग्रीन कैंडल पाँच मिनट का क्लोज हो, उस कैंडल के ब्रेकआउट पे हम ट्रेड कर सकते हैं, या फिर इसके ऊपर निकले तो हम इमीडिएट। तो कल के लिए हमारा जो प्लान ऑफ एक्शन होगा, हम सिर्फ लॉन्ग साइड को प्रेफर करेंगे, हम कोई शॉर्ट नहीं देखेंगे। हम शॉर्ट तभी देखेंगे जब मार्केट बहुत बड़ा गैप अप हमें मिल जाए, कहीं पे भी मान लीजिए अठारह हज़ार तीन सौ, साढ़े तीन सौ इस टाइप से बहुत बड़ा गैप अप खुल जाता है, तो फिर हम शॉर्ट के ट्रेड के लिए प्रेफर करेंगे। अगर मार्केट फ्लैट खुलता है या गैप डाउन खुलता है तो हम लॉन्ग साइड के लिए प्रेफर करेंगे। तो मान लीजिए कल जैसा हमने डिस्कस किया कि यहाँ पे अगर गैप थोड़ा बहुत गैप अप खुले और इसके बाद इस स्विंग के ऊपर जैसे निकलता है हम यहाँ पे लॉन्ग कर सकते हैं, पच्चीस से तीस रुपये का स्टॉप लॉस होगा, वन इस टू टू के टारगेट के लिए प्लान करेंगे। nifty कोशिश करेगा, आप यहाँ पे एक रेजिस्टेंस हमें दिख रहा है जो कि लगभग अठारह हज़ार दो सौ पचास के आसपास का लेवल है, तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस दिख रहा है, तो nifty कोशिश करेगा इस रेजिस्टेंस को रिटेस्ट करने का। अगर इसके ऊपर ये निकलता है तो फिर बीच में कहीं पे भी हर्डल नहीं है, तो हमें यहाँ पे सौ से डेढ़ सौ पॉइंट का मूव देखने को मिल सकता है। या फिर nifty हमें कल गैप डाउन मिल जाए, कहीं पे भी नौ सौ अठारह हज़ार के आसपास अगर यहाँ पे खुलता है और यहाँ पे कुछ इस टाइप का price action दिखता है हमें, डबल बॉटम का फॉर्मेशन, तो हम इमीडिएट यहाँ पे लॉन्ग कर सकते हैं nifty को। ये स्विंग के नीचे का स्टॉप लॉस रखेंगे, पहला टारगेट हम ये प्लान करेंगे क्योंकि ये क्लोजिंग प्राइस है तो यहाँ पे थोड़ा रेजिस्टेंस लेने की कोशिश करेगा। अगर यहाँ पे हॉवर करके पाँच मिनट में कुछ इस टाइप का price action दिखता है तो फिर हम पोजीशन एग्जिट कर देंगे, या फिर यहाँ पे हॉवर करता रहता है और फिर ऊपर को निकलता है तो हम पोजीशन को कैरी कर सकते हैं। उस केस में भी हमें दो सौ पचास तक का टारगेट देखने को मिल सकता है।
चलिए अब हम बात कर ले bank nifty की। तो bank nifty में भी कुछ ऐसा ही प्राइस ऑफ, कुछ ऐसा ही प्लान ऑफ एक्शन होगा, बट मैं bank nifty कल ट्रेड करना प्रेफर नहीं करूंगा, मैं nifty प्रेफर करूंगा ट्रेड करना। बट स्टिल bank nifty के लिए भी हम देख सकते हैं, bank nifty भी अगर मान लीजिए कहीं पे भी आपको इस रेंज के ऊपर निकलता है, एक पंद्रह मिनट का कैंडल इसके ऊपर क्लोज होता है, तो फिर इस कैंडल के ब्रेकआउट के बाद हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। bank nifty कोशिश करेगा यहाँ तक आने का, यहाँ से हमें एक शार्प सेलिंग देखने को मिला था, तो bank nifty कोशिश करेगा सबसे पहले ये forty three thousand, forty three thousand के लेवल तक आने का, जो कि एक फ्लैट लेवल है और साइकोलॉजिकल लेवल भी है। तो forty three thousand, forty three thousand one hundred के लेवल को bank nifty भी रिटेस्ट करने की कोशिश करेगा। मैक्स टू मैक्स अगर हम bank nifty मान लीजिए लॉन्ग करते हैं तो हम forty three thousand two hundred, two hundred fifty तक अपना टारगेट रखेंगे मैक्सिमम, क्योंकि यहाँ से फिर हमें एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। यहाँ से सेलिंग आया था तो हमें यहाँ से एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। तो bank nifty भी अगर थोड़ा बहुत गैप अप खुलता है, इसके बाद इसके ऊपर निकलता है, एक पंद्रह मिनट का कैंडल क्लोज करके सस्टेन करता है और कैंडल के ब्रेकआउट पे हम इसको लॉन्ग कर सकते हैं और यहाँ तक का हमारा टारगेट होगा। इनकेस bank nifty अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुल जाए तो एक सिंपल सी बात है, ये देखिए यहाँ से हमें एक बाइंग देखने को मिला फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास से, तो ये लेवल सपोर्ट का काम करेगा। अगर गैप डाउन खुलता है तो bank nifty यहाँ तक आएगा, यहाँ आने के बाद हमें बाइंग के लिए अपॉर्चुनिटी देखना है, ना कि सेलिंग के लिए। अगर गैप डाउन खुलता है तो हम वेट करेंगे, हम देखेंगे हमें कुछ इस टाइप का price action चाहिए, इस टाइप का price action या तो पाँच मिनट पे या तो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे मिले तो हम इमीडिएट लॉन्ग कर सकते हैं। फिर ये सारे लेवल यहाँ तक bank nifty आने की कोशिश करेगा अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है तो। चलिए हम स्टॉक डिस्कस कर ले तो पहला स्टॉक जो चार्ट पे अच्छा लग रहा है वो स्कॉट्स लग रहा है। स्कॉट्स में देखेंगे तो बहुत ही अच्छा बाइंग मोमेंटम यहाँ देखने को मिल रहा है और प्राइस में भी यहाँ पे हमें एक रिवर्सल बनता हुआ दिख रहा है। आ, अगर हम स्कॉट्स को देखें यहाँ पे तो अगर मान लीजिए कल ये कहीं भी फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलने के बाद टू टू वन जीरो के ऊपर निकलता है, इस स्विंग के ऊपर निकलने के बाद हम इसको इमीडिएट लॉन्ग कर सकते हैं। यहाँ पे हम सात से आठ रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू का टारगेट प्लान करेंगे। स्कॉट्स के पास अब जो रेजिस्टेंस का जो नेक्स्ट लेवल आ रहा है वो समवेयर अराउंड ये स्विंग के आसपास आ रहा है। यहाँ से एक शार्प सेलिंग हमें देखने को मिला था, तो स्कॉट्स कोशिश करेगा कि इस स्विंग को रिटेस्ट करने का, जो कि लगभग two, twenty two eight zero eight five के आसपास का लेवल है, तो यहाँ तक स्कॉट्स आ सकता है। तो अगर ये टू टू वन जीरो के ऊपर निकलता है तो हम इमीडिएट लॉन्ग कर सकते हैं। सात से आठ रुपया या दस रुपया का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के टारगेट के लिए प्लान करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक अगर हम देखें तो नेक्स्ट स्टॉक है आपका, नेक्स्ट स्टॉक है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक में भी एक बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को मिल रहा है। अगर bank nifty कल पॉजिटिव बायस में ट्रेड करेगा तो एक्सिस बैंक में सबसे ज़्यादा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। तो कल अगर ये फ्लैट खुलता, फ्लैट खुलने के बाद नाइन सिक्स जीरो के ऊपर निकलता तो हम इमीडिएट इसको लॉन्ग कर सकते हैं। यहाँ पे हम छः रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के टारगेट के लिए प्लान करेंगे।
एक्सिस बैंक कोशिश करेगा सबसे पहले ये स्विंग को रिक्लेम करने का। ये स्विंग अगर ये रिक्लेम कर लेता है तो फिर ये कोशिश करेगा कहीं पे भी जाके आपका थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का लेवल को एक बार रीटेस्ट करने का। एक राउंड लेवल है तो यहाँ तक एक्सिस बैंक मूव कर सकता है। नेक्स्ट स्टॉक अगर हम देखें तो नेक्स्ट स्टॉक है इप्का लैब। इप्का लैब में भी एक अच्छा बाइंग सेंटीमेंट देखने को मिल रहा है और अगर हम यहाँ पे देखें तो इस रेंज में ये काफ़ी टाइम से फंसा हुआ है। इस रेंज में ये कंटिन्यूसली ट्रेड कर रहा है और ना ये नीचे को ब्रेक कर रहा है ना ऊपर को ब्रेक कर रहा है। बट जो क्लोजिंग है ये बहुत ही अच्छा क्लोजिंग है, बिल्कुल पॉजिटिव क्लोजिंग है और हम देखेंगे तो ये वॉल्यूम के साथ क्लोज हुआ है। तो यहाँ पे अगर इप्का लैब कल कहीं भी 875, 77 के ऊपर निकलता है तो हम इसको इमीडिएट लॉन्ग कर सकते हैं। यहाँ पे भी हम पाँच से छः रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के टारगेट के लिए प्लान करेंगे। ये कोशिश करेगा इस स्विंग के आसपास रिक्लेम करने का जो कि 900, 910 का लेवल है। ये स्विंग के ऊपर ये कोशिश करेगा इसको क्लोज करने का। अगर ये क्लोज करता है तो हम पोजीशन को कैरी कर सकते हैं एक दो दिन के लिए और फिर हमें यहाँ तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं 950, 900, 940, 950 तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अगर हम अगला स्टॉक देखें तो ये सेलिंग के साइड में आ रहा है, ये सिटी यूनियन बैंक। ये चार्ट पे थोड़ा वीक लग रहा है। आज के मार्केट, मार्केट इतना अच्छा था, इतना बुलिश सेंटीमेंट में ट्रेड कर रहा था, शॉर्ट कवरिंग हमें देखने को मिला, बट स्टिल यहाँ पे हमें एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। तो कल अगर ये फ्लैट खुलता है, अगर ये गैप अप खुला तो हम इसको अवॉइड कर देंगे। कहीं पे भी 172, 72, 50 के ऊपर अगर खुलता है तो हम इस ट्रेड को अवॉइड कर देंगे, इनिशिएट नहीं करेंगे। बट अगर ये फ्लैट खुला और 171 के नीचे निकलता है तो हम इसको इमीडिएट यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं। एक से डेढ़ रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे। ये कोशिश करेगा सबसे पहले यहाँ तक आने का, क्योंकि यहाँ से एक बाइंग प्रेशर देखने को मिला। अगर आप देखें तो ये कैंडल यहाँ पे क्लोज हुआ, देन आफ्टर नेक्स्ट डे यहाँ से वापस से जो नीचे ब्रेक किया, बट ब्रेक करने के बाद इमीडिएट हमें एक शार्प रिकवरी देखने को मिला। तो इट मीन्स इस लेवल पे 164, 65 के लेवल पे बायर्स बैठे हुए हैं, तो हमारा टारगेट बहुत बड़ा नहीं होगा। तो हम यहाँ पे डेढ़ से दो रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे और वन इस टू टू के टारगेट के लिए यहाँ पे प्लान करेंगे। अगर बहुत बड़ा गैप अप खुला तो हम इस ट्रेड को अवॉइड कर देंगे, हम और इंटरेस्टेड नहीं होंगे इसे आ, सेल करने के लिए। ऑलराइट फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching, good night, happy trading.